सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूं, तो प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सो फ्रेंड्स, ये जो आप बॉक्स देख रहे हैं ये मैंने एक वेबसाइट से मंगवाया JLCPCB.com। इसमें आपको कई सारे पीसीबी मिल जाते हैं काफ़ी ज़्यादा सस्ते प्राइस में। मतलब कि अगर आप एक डिजाइनर हैं, आपको डिजाइन करना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर जाकर अपना कोई भी पीसीबी को डिजाइन कर सकते हैं ईजिली। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको जो कंपोनेंट्स चाहिए इसमें लगाने के लिए आपको अपने ओल्ड मोबाइल चार्जर में से सारे कंपोनेंट्स मिल जाएंगे। तो आपको कोई पैसा वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, जो आपके पास है अवेलेबल उसको यूज करिए। तो अभी हम अपने कंपोनेंट्स को इस सर्किट के अंदर फिक्स कर देते हैं। तो आपको इस एडजस्टेबल पावर सप्लाई को बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। इस सर्किट को बनाने में कोई भी दिक्कत आए तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिए हैं उससे कॉन्टेक्ट होने के, तो वहां से आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, बाकी आपको दिक्कत नहीं आने वाली। तो फ्रेंड्स, इस डायोड का नंबर चार हजार सात है और ये चारों डायोड दो सीधे लगे हुए हैं, दो उल्टे। दोस्तों वैसे तो इस सर्किट बोर्ड पर आपको सारे के सारे डायरेक्शन लिखे हुए मिल जाएंगे, कौन सा कंपोनेंट्स कहाँ लगाना है सब लिखा हुआ मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ये एल एम तीन सौ सत्रह आई सी है। इसके साथ में आपको हीट सिंक भी लेकर आनी है, आपको पंद्रह रुपए की दोनों चीजें मिल जाएंगी। इसके बाद दोस्तों आपको एक पोटेंशियल मीटर लाना है टेन के का, जो कि आप देख सकते हैं पंद्रह रुपए से दस रुपए के बीच आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की वीडियो देखने के लिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको किसी भी तरह की कभी भी फेक इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाती है, हमेशा एक ट्रू इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया जाए और बेल आइकन को दबा दिया जाए। तो चलिए अभी टॉपिक पर वापस आते हैं। तो अभी गाइज हमारे सारे के सारे कंपोनेंट्स इस सर्किट बोर्ड में लग चुके हैं। बस अब हमें इतना करना है कि ये जो हमारे कंपोनेंट्स के लेग निकले हुए हैं इनको हमें कट कर देना है किसी कटर की हेल्प से। सो गाइज अभी हमारा जो सर्किट है वो पूरी तरीके से वर्क करने के लिए रेडी हो चुका है। और दोस्तों इस सर्किट को आप किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं, पावर सप्लाई से भी या फिर आपके पास कोई बैटरी हो ट्वेल्व वोल्ट की, उससे भी आप इसको चला सकते हैं। आप चाहें तो दोस्तों इसे डायरेक्टली ट्रांसफार्मर सप्लाई से भी चला सकते हैं, क्योंकि इस सर्किट में हमने एक ब्रिज रेक्टिफायर का सपोर्ट दिया है। तो इसमें मैंने दो वायर्स कनेक्ट किए हैं जो कि हमारे इनपुट वायर्स हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान रखिएगा, प्लस में प्लस लगाइएगा और माइनस में माइनस वायर, अगर उल्टे लगा दोगे तो यहाँ पर भडम भडम हो जाएगा। <laughs> तो यहाँ पर हमारा red wire always corona positive होता है, मतलब कि प्लस वायर होता है, और जो हमारा ब्लैक वायर होता है वो हमेशा नेगेटिव होता है। तो चलिए इन्हें जल्दी से फटाफट से कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों बैटरी को कनेक्ट करते ही इसका जो इंडिकेटर है वो जलने लगेगा, जिस पर हमने एलईडी लगाई थी वो ब्लो करने लगी। तो आप देख सकते हैं काफी अच्छे से एलईडी ब्लो कर रही है, मतलब कि हमारा सर्किट रन कर गया है। तो बताइए दोस्तों यार हमारा सर्किट रन कर गया है। वैसे तो करना ही था यार, बहुत ज्यादा मेहनत हुई थी गड़बड़ फाइल बनाने में। तो दोस्तों अगर आपको गड़बड़ फाइल चाहिए हो तो मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं मेरे जीमेल अकाउंट पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है लिंक। तो ये जो आप छोटा सा सर्किट देख रहे हैं दोस्तों, ये मार्केट में आने वाला मॉड्यूल है जो कि काफी ज्यादा महंगा और कॉस्टली पड़ता है दोस्तों। उसी को देखते हुए हमने ये सर्किट डिजाइन किया है जो कि इसी के साइज का है, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन दोस्तों काम दोनों का सेम ही है। लेकिन हमने जो बनाया दोस्तों काफी ज्यादा पावरफुल है देखने में। सो अभी गाइस इस सर्किट को टेस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक कूलर ले लिया है, जिसकी वीडियो आप जल्दी इस चैनल पर देख पाओगे, इसलिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो ये हमारे कूलर्स के दोनों वायर्स हैं दोस्तों, जिसे हमें अपने सर्किट के आउटपुट वायर्स के साथ कनेक्ट कर देना है, जो हमारा आउटपुट टर्मिनल है उसके साथ। तो अगर आपका कूलर उल्टा चलने लगे तो यहाँ पर आपको अपने वायर्स को इंटरचेंज कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, जैसे ही मैं पोटेंशियल मीटर को हल्का फुल्का छेड़ता हूँ तो हमारा जो कूलर है दोस्तों वो चलने लगा है। ये आप देख सकते हो दोस्तों, काफी अच्छे तरीके से हमारा जो कूलर है वो स्पीड पकड़ चुका है। तो जितना पोटेंशियल मीटर आप क्लॉकवाइज घुमाओगे उतनी स्पीड पर हमारा जो कूलर है वो चलने लगेगा। कुल मिलाकर आप इस सर्किट की हेल्प से दोस्तों जितने मर्जी चाहे उतने वोल्ट ले सकते हैं, मतलब अपनी मर्जी से आप 12 वोल्ट भी ले सकते हो, 5 वोल्ट भी और 3 वोल्ट भी। अगर आप एक 755 मोटर चलाने वाले हैं तो वो मोटर 12 वोल्ट पर रन करती है। अगर आप एक एलईडी चलाना चाहते हैं, छोटा मोटर चलाना चाहते हैं, तो आपको 3 पॉइंट से 5 वोल्ट तक इस पर रखना पड़ेगा। तो यार ये सर्किट मल्टीपर्पज है, मतलब कि आप इस सर्किट से कितने ही वोल्ट की चीज चला सकते हो इजिली। बस आपको ये बनाना है और बनाने के बाद इसमें 12 वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर देनी है, 12 वोल्ट का चार्जर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद आप अपने हिसाब से कितने ही वोल्ट इससे ले सकते हो। और हाँ दोस्तों, आप इस पर अपने यूपीएस की बैटरी भी कनेक्ट कर सकते हो, कितनी भारी आप इस पर बैटरी कनेक्ट कर सकते हो, फूकेगा नहीं। बस हाँ, इसमें हीट सिंक लगाना मत भूलना, क्योंकि वो आईसी गर्म होती है काफी ज्यादा। बस आपको ये दिक्कत आएगी। बाकी ये आउटपुट तो बढ़िया दे रहा है यार, मजा आ गया। तो आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा गाइस, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा यार, अपनी वैल्यूएबल फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इतना ही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा ऐसी वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।